अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं Levels of Packaging. तो Levels of Packaging को समझने से पहले ये देखिए कि Packaging क्या होता है, पैकेज क्या होता है और Functions क्या है Packaging के। तो ये टॉपिक हमारा कंप्लीट हो चुका है। इस टॉपिक का वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर वो वीडियो आप अच्छे से स्टडी कर लेते हैं तो जो टॉपिक अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Levels of Packaging, वो आपको और भी अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहला है हमारा Primary Packaging। Primary Packaging मतलब वो कंटेनर जो प्रोडक्ट के बिल्कुल नजदीक होता है। फॉर एग्जांपल, जैसा मैंने आपको पिछले वाली वीडियो में भी दिखाया था कि जैसे ये टूथपेस्ट है, इस टूथपेस्ट को इस कंटेनर के बीच में फिट किया गया है क्योंकि टूथपेस्ट इस कंटेनर के अंदर है। तो ये वाला जो कंटेनर आपको दिखाई दे रहा है, इस कंटेनर को हम कह सकते हैं कि ये Primary Packaging है, मतलब वो कंटेनर जो प्रोडक्ट के बिल्कुल क्लोज होता है। फॉर एग्जाम्पल, ये परफ्यूम, इस परफ्यूम को इस बोतल में फिट किया गया है, तो हम इसको कह सकते हैं कि ये Primary Packaging है। तो Primary Packaging में कंटेनर कह सकते हैं कि प्रोडक्ट के बिल्कुल नजदीक होता है। तो इसको यूज कैसे कैसे किया जा सकता है, या तो वो कंटेनर आप प्रोडक्ट की लाइफ टाइम तक यूज करते हो, मतलब जब तक इसमें टूथपेस्ट खत्म नहीं होगी मैं इस Packaging को यूज करूंगा, इस कंटेनर को यूज करूंगा। होता भी यही है, शेविंग क्रीम का कंटेनर लगा लीजिए, टूथपेस्ट का कंटेनर लगा लीजिए, मैच बॉक्स माचिस लगा लीजिए, परफ्यूम लगा लीजिए। तो इनके जो कंटेनर होते हैं आप तब तक यूज करते हो जब तक ये प्रोडक्ट बिल्कुल खत्म नहीं हो जाता। कुछ डिपेंड करता है कस्टमर के ऊपर भी। फॉर एग्जाम्पल, कभी-कभी हम घर में ब्रेड का डब्बा लेकर आते हैं, हमने मान लो सारे ब्रेड निकाल के और उसका जो लेयर है, उसकी जो पन्नी है, हमने फेंक दी। या ऐसा भी होता है कि कभी-कभी हम बिस्कुट का पैकेट लेकर आए, हमने बिस्किट्स निकाल के एक डिब्बी में रख दिए और बिस्किट्स का जो कवर है, बिस्किट्स का जो पैकेट है, बाहर का जो लेयर है, पन्नी है, वो हम फेंक देते हैं। तो मतलब कुछ प्रोडक्ट्स का जो कंटेनर है प्रोडक्ट की लाइफ टाइम तक यूज होता है, तो कभी-कभी कस्टमर पे भी डिपेंड करता है कि कस्टमर उसके कंटेनर को फेंक भी देता है। तो ऐसा कंटेनर जो प्रोडक्ट के बिल्कुल नजदीक है तो उसको हम बोलते हैं Primary Packaging। इसके बाद है Secondary Packaging। Secondary Packaging मतलब एक ऐसा कंटेनर जो प्रोडक्ट की एक्स्ट्रा केयर में काम आता है, मतलब हमको प्रोडक्ट को एक्स्ट्रा सेफ्टी देनी है, एक्स्ट्रा केयर करनी है। फॉर एग्जांपल, ये टूथपेस्ट मैंने इस डिब्बी के अंदर पैक कर दी, तो इस डिब्बी को हम बोलेंगे Secondary Packaging। क्या बोलेंगे? Secondary Packaging। ये Secondary Packaging क्यों की गई है? क्योंकि हम प्रोडक्ट को एक्स्ट्रा केयर देना चाहते हैं, सुरक्षा देना चाहते हैं। तो ये क्या होता है Secondary Packaging? जैसे ही आपने Primary Packaging वाला प्रोडक्ट यूज करना स्टार्ट किया, हमारा मोस्टली यही होता है कि हम Secondary Packaging को फेंक देते हैं, या जब तक आपने प्रोडक्ट यूज करना स्टार्ट नहीं किया, हो सकता है कि आपके पास ये Secondary Packaging भी एज इट इज आपके घर में रखी रहे। तो ये भी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको कैसे यूटिलाइज करते हो। तो डेफिनेटली जो Secondary Packaging का जो टारगेट होता है वो प्रोडक्ट को एक्स्ट्रा केयर अवेलेबल कराना होता है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है ट्रांसपोर्ट Packaging क्या होती है। सिंपल सी बात है, मान लो इस प्रकार की 50 टूथपेस्ट मैं एक कार्टून के अंदर एक बड़े सारे बॉक्स में इकट्ठी रख देता हूं, तो वो पूरा का पूरा बॉक्स उसको हम कहेंगे ट्रांसपोर्ट Packaging, क्योंकि उस बॉक्स को आप एक जगह से दूसरी जगह इजीली कैरी कर पाएँगे, ट्रांसपोर्ट में भेज पाएँगे, ट्रांसपोर्ट से मंगवा पाएँगे। तो ट्रांसपोर्ट Packaging नेसेसरी होती है प्रोडक्ट की ट्रांसपोर्टेशन के लिए, प्रोडक्ट की आइडेंटिफिकेशन के लिए, प्रोडक्ट को स्टोर करना हो। एक ही जगह पे आपने मान लो 500 टूथपेस्ट एक ही जगह पे स्टोर करनी है, तो आपको बॉक्सेस यूज करने होंगे। तो वो बॉक्सेस क्या काम आते हैं? प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई कराने के लिए, प्रोडक्ट की स्टोरेज करने के लिए और प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए थोड़ा इजी हो जाता है। तो इस वीडियो के अंदर हमारा एक टॉपिक और क्रिएट हो रहा है, Packaging और packing. मैं आपको फिर से बोल रहा हूं, ये टॉपिक हमारा चल रहा था Packaging का, अब मैं लिख रहा हूं आपके सामने packing, P A C K I N G, packing. ये वर्ड है packing और ये वर्ड है Packaging. रियलिटी में packing और Packaging दोनों वर्ड्स में डिफरेंस होता है, क्योंकि ये वाला जो टॉपिक है ना ट्रांसपोर्ट और Packaging, ये रियलिटी में कहीं-कहीं आपको packing वर्ड के थ्रू भी मिल सकता है, इसको हम packing भी कह सकते हैं। तो packing और Packaging इन दोनों में क्या डिफरेंस है, इस वीडियो का लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो ये वाला वीडियो इन दोनों में क्या बेसिक डिफरेंस है ये आप बिल्कुल भी देखना मत भूलिए। तो नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर में और आगे कौन सा टॉपिक आने वाला है, तो मिलते हैं जल्दी से नेक्स्ट वीडियो में, इस चैप्टर को आगे कंटिन्यू करेंगे।